हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर सुमन गुपता इस्तिरियन प्रसूती रोग विश्य शग्य और आज आपको मैं बताने जा रही हूँ कि जो एम्टेपिल की टैबलेट होती है या जो अन्वांटेट किट होती है जो की गरपात कराने के काम आती है उसको हम किस किस तरीक किसे हम इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं आज आपको मैं इस वीडियो की माध्यम से बताने वाली हूं और मैं आपको साथ में ये भी बताने वाली हूं कि बहुत सारे मरीज मेरे बहुत सारे वीडियो जेखने के बाद बार-बार वही सवाल पूछते हैं जिनके जबाब मैं आपको वीडियो में दे चुकी हूँ, तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताने जा रही हूँ, कि ये जो MTPIL की 5 टेबलेट होती हैं, जो अन्वांटेट केट या आपके एरिया में किसी भी नाम से मिल सकती हैं, जो की गरपत कराने के काम आती हैं इनको सही तरीके से कैसे लेना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, कि इसमें 5 गोलियां होती हैं, और ये जो पहली गोली होती है, जो की Miphy Pre-Stone होती है, 200 mg, ये हमें पहले लेनी होती है, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, कि पहले ये 4 गोलियां ले लेते का नाम Miphy Pre-Stone है, 200 mg, इसको सबसे पहले लेना है, ये आपके यूटरस में जाके क्या करती है, ये यूटरस में जो प्रेगनेंसी होती है, उसको यूटरस से अलग करती है, तो सबसे पहले आपको ये वाली गोली लेनी है, अच्छा, उसके बाद ये कौन से लोग इस दव वो फैलोपियन ट्यूब में बनती है, यहां पर बनती है, और उसके बाद वो धीरे धीरे से यहां यूटरस में आ जाती है, और यहां यूटरस में भ्रून का विकास होता है, यानि कि प्रेगनेंसी बड़ी होती है, तो ये जो एम्टेपल की टेबलेट होती है, ये फैलो इस जगे पर आ गई है तभी आपको ये दवाई लेनी है तो ये कैसे कंफर्म होगा या तो आपको गाइनेकॉलजिस्ट के पास जाके कंसल्टेशन लेना है और पैल्विक एक्जामिनेशन करवा के चेक करना है कि आपकी प्रेगनेंसी युट्रस में आ गई है या फिर आप प्रेगनेंसी टेस्ट किये भी इस टेबलेट को ले रहे हैं बिना अर्टरसाउन कराई इस टेबलेट को ले रहे हैं बिना गाइनेकॉलजिस्ट से मिले इस टेबलेट को ले रहे हैं और उसके बाद उनके इतने सारे सवाल खड़े हो जाते हैं उनकी समस्याई शुरू हो जाती हैं और वो पूरे महीने परेशान रहते हैं तो इससे बेटर है कि आप टेबलेट को जो सही तरीका है उस तरीके से लें दूसरी बात आपको यह जो प्रेगनेंसी है जो यूटरस में है वहाँ करीब फाइब वीक्स पर अल्टरसांट से भी पता चल जाती है और होने की पूरी संभावना होती है लेकिन यह बिलकुल गारेंटी नहीं है कि यह जो टेबलेट है वह आपका अबोर्शन कम्प्लीट करेगी कि नहीं करेगी क्योंकि यह बहुत सारे और फेक्टर्स पर भी डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी के साथ इंफेक्शन तो नहीं है कोई पहले ऑपरेशन तो नहीं हुआ है या कोई और परेशानी तो नहीं है इसलिए बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनका दवाई लेने के बाद अबोर्शन कम्प्लीट हो जाता है लेकिन बहुत सारे अनलकी पेशेंट्स भी होते हैं जिनका किसी किसी का तो abortion संपूर्ण तरीके से होता ही नहीं है, किसी की life pregnancy continue करती है, किसी का incomplete abortion हो जाता है, किसी का missed abortion हो जाता है, तो बहुत सारे type के patient हमें देखने को मिलते हैं, जिनमें हमें कभी-कभी पूरी pregnancy बढ़ती हुई दिखाई देती है, कभी pregnancy के कुछ tissue टुकडे दिखाई देते हैं, औ और कभी-कभी pregnancy dead हो जाके अंदर ही रहती है, और patient को कोई bleeding नहीं होती है, दूसरी बात मैंने जो बताई आपको कि ये 5 weeks से लेकर 9 weeks तक better काम करती है, अगर इस से बड़ी pregnancy के लिए आप इस थो अपयोग करते हैं, तो आधिक bleeding होने की संभावना होती है, अब इस tablet को लेना कै कैसी है, सबसे जो common method होता है, उसमें हम सबसे पहले बताते हैं, कि ये वाली गोली आपने अगर आज पानी के साथ खाली है, खाना खाने के बाद, तो इसके 48 घंटे बाद ये जो चार गोलियां हैं, वो आपको चारों वजाइना में रख लीजिए, अपने बच्चे दानी क दीरे जो pregnancy का gestational sack है, वह बहार आने लगेगा, जैसे ही pregnancy tissue पूरा के पूरा uterus से बहार हो जाएगा, आपकी bleeding अपने आपी कम होने लगेगी, और दीरे दीरे 3-4 दिन बाद ये बंद हो जाएगी, और 10-12 दिन बाद आपका pregnancy test negative आ जाएगा, और अगर आप ultrasound करा के देखेंगे तो आपका uterus आपको खाली मिलेगा, और उसमें कोई भी pregnancy की tissue नहीं होंगे, दूसरा जो method है, मैंने बताया आपको कि अगर आपने आज ये गोली ली है, तो इसके 48 घंटे बाद आप जो दूसरा method है, उसमें क्या कर सकते हैं, कि दो गोली आप पानी के साथ खा सकते हैं, और दो गोली आप वजाइना में रख सकते हैं, तीसरा जो method है, हम बताते हैं, कि ये गोली जैसे आपने आज खाई है, तो इसके 48 घंटे बाद ये जो चार गोलियां हैं, आप जीब के नीचे रख सकते हैं, जैसे कुछ patient को नहीं पसंद होता है वजाइना में रखना, या फिर जब वो गोलियों को खाते हैं, तो उनको उल्टियां हो जाती हैं, तो इसका जो ये method है, option कि आप वो जो गोलियां है, उसको जीब के नीचे रख लीजे, और आदे घंटे में ये अपने आपी जीब के नीचे dissolve हो जाएंगी, और बहुत ही अच्छा effect आएगा, और ये जो sub चारों गोलियां एक साथ खा लें, या एक एक करके खाएं, तो जो गोलियों का effective dose है, वो चारों गोलियों का मिला कर आता है, dose, अगर कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट केवल दर के मारे दो ही गोली खाते हैं, तब भी उनको असर आ जाता है, तो वो बाकी की गोलियां आई है, तो आपको डॉक्टर के पास जाके surgical DNC करा लेना चाहिए, लेकिन आपको लग रहा है कि नई bleeding under control है, तो आप dose को complete करिये, क्योंकि complete dose करने के बाद ही आपको best effect इफेक्ट इस medicine का दिखाई देगा, और किस तरीके से medicine ली जा सकती है, अगर suppose आपने ये जो गोली ली ह और इसके 24 आर के बाद ही आपको bleeding हो गई है, तो हम फिर वजाइना में इस गोली को रखने के लिए नहीं बोलते हैं, फिर हम बताते हैं कि आप 24 घंटे बाद ही जैसे ही आपको bleeding स्टार्ट होती है, तो आप इस गोली को सुभह शाम, सुभह शाम करके खा सकते हैं, अब एक variation और होता है, पहले दिन आपको ये गोली लेनी है और उसके दूसरे दिन से आपको सुभह शाम, सुभह शाम करके second day और third day ये dose पूरा complete करना है, इससे आपको धीरे-धीरे bleeding शुरू हो जाएगी और dose का असार आने पर आपका धीरे-धीरे set पूरा निकल जाएगा, तो आपको ये जो tablet है, इसको खाने के बाद, 12 गंटे बाद, 24 गंटे बाद, अगर bleeding शुरू हो जाती है, तो फिर हम जो ये गोली का dose जो है, चींज कर देते हैं, इसको हम जल्दी खाने के लिए बोलते हैं, क्योंकि bleeding शुरू होने का मतलब होता है, कि sack जो है, uterus में separate होना शु और दो गोली खा सकते हैं, तो किसी भी तरीके से ये गोली को आपको लेना है, जो best effective method होता है, वो vaginal और sublingual होता है, और oral लेने से इसकी effectiveness काम आती है, patient को vomiting नहीं होनी चाहिए, और आपको dose completely लेना है, लेकिन in case किसी भी step पर अगर आपको bleeding बहुत जादा हो रही है, आपको weakness आ रही है, चक्कर आ रहे है, आखों के आंगे अधेरा चाहरा है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, और surgical DNC करानी है, क्योंकि अगर आप नहीं जाएंगे, तो आपका hemoglobin बहुत ज़्यदा गिर जाएगा, आपका पूरा blood जो है शरीर से बाहर निकल जाएगा और आपके शरीर को बहुत ज़्यदा नुकसान होगा, तो इसलिए समय रहते आपको लक्षणों को पहचानना है, कि दवाई आपको सही काम कर रही है, या आपको नुकसान पहुचा रही है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के सुपरविजन में ही अपना ये काम कराना है, औ और काम होने के बाद आपको प्रेगनेंसी टेस्ट और अल्टर साउंड से ये पता करना है, कि आपका अबोशन कंप्लीट हो गया है, कि नहीं हो गया है, अगर अबोशन इनकंप्लीट है, तो आपको भविश में बहुत सारी परेशानिया हो सकती है, जैसे इनफर्टिलिट को दिखाएं, थैंक यू